प्यारे दोस्तों, कैसे हैं? प्यारे दोस्तों, हम अपने YouTube channel का URL link कैसे customize करते हैं और उसकी क्या कंडीशन है, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो मेरे चैनल को Subscribe कर लो और हाँ, वीडियो अगर अच्छी लगे तो दोस्तों like करना एकदम मत भूलिएगा, क्योंकि आपके like से जो है ना मुझे बहुत काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और हिम्मत मिलती है और इसी तरह से आपका नॉलेजेबल और टेक्निकल वीडियो आपको प्रोवाइड कराता रहता हूं। तो ज़रूर like कर लीजिएगा और हाँ, Subscribe भी साथ में कीजिएगा। तो चलिए आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने चैनल का URL link change कर सकते हैं, customize कर सकते हैं। जनरली अगर आप YouTube पर चैनल क्रिएट करते हो तो वहां पर दोस्तों आपको कैसा चैनल मिलता है, लिंक मिलता है, वो बहुत बड़ा एक से दो तीन लाइन के अंदर लगभग आपको मिलेगा। लेकिन आज मैं वीडियो में बताऊंगा कि आप अपने चैनल का URL link अपने चैनल का नेम की तरह से जो है, जैसे आपका चैनल का नेम है ना, उसी नेम पर आप अपने चैनल का जो है ना URL link जो है ना customize कर पाओगे। तो वीडियो के अंदर पूरा बने रहिएगा और हाँ, स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। अगर थोड़ा सा भी मिस करके देखने की कोशिश कीजिएगा तो फिर आपको समझ में नहीं। आप अपने चैनल का URL link customize कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर अपने चैनल का customize URL link करना चाहते हैं तो उसके लिए दो कंडीशन है। फर्स्ट कंडीशन ये है कि आपका चैनल वन मंथ ओल्ड होना चाहिए, यानी कि आपका चैनल क्रिएट किए हुए एटलीस्ट एक महीना होना चाहिए। सेकंड कंडीशन ये है कि आपके चैनल पर एटलीस्ट जो है ना 100 subscribers होना चाहिए। अब हम चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और वहां चल करके पूरी चीजें सीखते हैं।
अपने लैपटॉप के अंदर या कंप्यूटर के अंदर क्रोम ब्राउज़र ओपन करके YouTube को ओपन कर लेंगे। और अगर आप मोबाइल से करना चाहते हैं तो आप क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे, वहाँ आपको क्रोम ब्राउज़र को डेस्कटॉप मोड में ले लेंगे। वहाँ जाने के बाद अगर आपका YouTube channel लॉगिन नहीं है तो आप सबसे पहले उसको साइन इन कर लीजिए। अब मैं लॉगिन हो चुका हूँ। लॉगिन होने के बाद आप अपने YouTube channel का जो लोगो आपको राइट साइड में ऊपर में दिखेगा उस पर क्लिक करेंगे। YouTube स्टूडियो के अंदर चले आएंगे। YouTube स्टूडियो के अंदर आप जब लेफ्ट साइड के अंदर आएंगे नीचे साइड की तरफ तो आपको सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा देखने के लिए, वहां पर आप क्लिक कर देंगे। आप फिर जाकर के सेटिंग्स के अंदर जनरल के बाद आपको चैनल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर देंगे। चैनल के अंदर एडवांस्ड सेटिंग्स को देखने के लिए मिलेगा, ऑप्शन मिल जाएगा, वहां क्लिक करेंगे। उसके बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आएंगे, थ्री ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे, your manage YouTube account, remove YouTube account content और एडवांस्ड चैनल सेटिंग। हम यहाँ पे क्लिक करेंगे मैनेज यूट्यूब अकाउंट के अंदर। यहाँ पर हमको अपने चैनल को मैनेज करना है और customurl सेटिंग लगाना है। उसके बाद यहाँ पर हम एडवांस्ड सेटिंग जो आप नीचे की तरफ लेफ्ट साइड में देख रहे हैं, सबसे नीचे की तरफ सेटिंग्स अकाउंट के बाद सबसे नीचे की तरफ एडवांस सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर लेंगे। यहाँ जब आते हैं आप तो इसके बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है user ID, channel ID, custom URL पर अब आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ देख रहे हैं you are eligible for a customurl। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, क्लेम it here पर क्लिक कर देते हैं।
अब यहाँ आने के बाद आपको देखिए मेरा जो ब्लॉग का चैनल है वो आपको देखने के लिए मिल चुका है, youtube dot com slash C B S K village vlogs. अब यहाँ चाहूँ तो मैं सिंपली इसी को रहने दूँ या यहाँ से कुछ और दूसरा भी चूज़ कर सकता हूँ, ऐड फ्यू करेक्टर्स। यहाँ से अगर कुछ ऐड करना चाहूँगा तो ऐड कर सकता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल फिर से मैं ब्लॉग्स देख लेता हूँ और यहाँ पर जब आप अपने इस तरफ लगाएंगे अगर ग्रीन हो जाता है तो इसका मतलब क्या है, अभी किसी ने नहीं यूज़ किया है तो आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मुझे ये नहीं चाहिए क्योंकि मुझे सिर्फ उतना ही चाहिए जितना मेरा चैनल का नेम है। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से इसको कट करूँगा और यहाँ क्लिक करूँगा और उसके बाद कंसेंट दे दूंगा, I have read, उसके बाद चैनल यूआरएल पर क्लिक कर दूंगा। उसके बाद हमसे कंसेंट मांगा जा रहा है वंस कंफर्म this URL, मैं कंफर्म चॉइस के ऊपर क्लिक कर दूंगा और इस तरह से आप अपना customurl चेंज कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगा कि मैंने जो अपना customurl लगाया है, कस्टम चैनल जो है हमारा, अब इस चीज़ को चेक कर लेते हैं हुआ है या नहीं। तो अपने YouTube channel के होम पेज पर फिर जाएंगे, चेंज हो गया क्योंकि पहले क्योंकि पहले जो हमारा था वो चैनल लिंक कुछ और था जो कि बहुत बड़ा दो तीन लाइन के अंदर थी, अब दे, देखे होंगे। और अब जो है ना B S K village blogs अब हमको आपको देखने के लिए मिल चुका है। तो ये इस तरह से आसानी से इजी वे में आप अपने चैनल का यूआरएल बना सकते हो।